मुला लटाद करावे चैंध तेमनी साथे वातों करिये चैंत्र दस्कुतो भारत देश जारे पन कदाच विदेशियों जारे पन भारत देश विशे जे लोको भुग जानता न थी अथवा तो आजनी पेडी जे विदेश मा वसे छे जे विदेशी हो छे ते लोको जारेबन भारत देश विश्ण नी वात करे छे त्यारे ते लोको ना मनमा साधु संत बावाओ अने क्याक चमत कारिक लोको नी वातो अने वी कल्पना आवती हो छे भारत देश माटे नी आवी धर नाओ, आवी संभाव नाओ, विदेश माँ जे लोको भारत देश न उलकता न थी, ती लोको कदाच आवी धर आओ ताओ छे कदाचे कहुशे आवात साची पन छे, कारण के भारत देश पासे, होतानी संस्कुरूती न वार्सो एटलो बदो मजबूत छे, परन्तु आज वस्तू थी भारत देश ना लोको जजान छे परन्तु क्याक सिनेरियों हवे बदलाए हो छे, जे प्रमाने धीरे धीरे लोको स्ट्रेसमा थी मुक्त थवा माटे अलग-अलग मार्ग अपनावता थाया छे, तेवीज रीते तेनी साथे साथे घणा बधा एवा गनानी हो, के जे लोको ए लोको सुधी एक गनान पहुच अखी एक अलग पोटानी एक अलग अखी एक कही शकाय के थेरपी बनावी छे, एक अलग सिस्टम छे, जे नाथी लोको क्या कचिन्ता मुक्त थाई छे, अन्ये साथे साथे लोको माज पड़ेली शक्ती ने भार लावान उकारे करे उचे, राम के लिपाज आपका स्वाग की पहचान थी, एक IPS आफिसर को इस संस्क्रूती की पहचान दिलाने के लिए भारत देश के हरे कोने में घूमना का एक दारों अवस्था नहीं है भारत देश की भारत के पास एक बड़ी अनुठी संपदा थी, बड़ी अद्भुच संपदा थी, वो धर्म की संपदा थी, वो अध्यात्म की संपदा थी, वो जीवन की संपदा थी और इसी अद्भुत संपदा के कारण हिंदुस्तान सारी दुनिया में जगद गुरु के रूप में जाना गया लेकिन आज इसती बिल्कुल भिन्न है जो हमारी संपदा थी हम उसी को भूल गए है और आज हम दुनिया में अपनी पहचान खोते जा रहे हैं हम दूसरों की अंधी नकल कर रहे हैं आज सबसे बड़ी आउशकता है कि सारी दुनिया को और सबसे पहले हिंदुस्तान के लोगों को हम अपनी बिरासत की याद दिला दें उस संपदा की याद दिला दें जिसके करण भारत को दुनिया का सिर्मावर होने का गौरों मिला था और मैं आप से बताना चाहता हूँ कि वह गौरों सिर्फ एक बात का था जो सबसे बड़ा अनुदान सबसे बड़ा दान सबसे बड़ा उपहार हिंदुस्तान ने दुनिया को दिया था वो धर्म का नहीं था धर्म तो दुनिया में हर जगा पैदा हूँ वो परमात्मा की बात बताने का उपहार नहीं था परमात्मा की धर्मा तो दुनिया में जगा जगा पैदा हूँ वो उपहार था कि कैसे जीवन में परमात्मा को प्रकट किया जा सकता है इसकी फरम विज्ञाणिक भी दी थे लेकिन लेकिन इस विज्ञाणिक जैसे बताया कि हमारा इमाल जब अच्छे पैकिंग होके आता हिंदूस्तान में उनको एक्सेप्कर लेते यही रजनिश जी रजनिश जी जब योगा गुरू कुछ अपने अध्यात्म को बाजू में रखके कहीं ना कहीं रिलेक्सिसन की बात लेके गए थे अमेरिकन जो भी थे उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया वहीं से जब चीज वापस आई तो हिंदुस्तान की लोग जाके उनके साथ जूडने के क्या आपको लगता है कि हमारी खुद की जो चीज है जब तक बाहर का लेबल सर्टीफाइड बाहर से नहीं होता है तब तक एक्सेप्टनसी नहीं मिलती है अधरवाइस राम करिपाल जी जैसे बहुत सारे लोग है जो यह सब कारिय करते लेकिन हां किसी बड़े लोग ने या तो कहीं बार से किसी ने सर्टीफाइड कर दिया राम करिपाल जी के इस कारिय से मुझे बहुत फाइदा हुआ तब जाके राम करिपाल जी इतने पॉपिलर होते या तो इतने फोलोर जूडते आपकी बात बिलकुल सही है लेकिन इसे हम दूसरे ढंक से देखना चाहेंगे जो भी चेज हम यहां कहते हैं उसको यहां सुनने वाले लोग नहीं मिलते हैं क्योंकि यहां की परंपरा रही है कि यह तो धार्मिक लोग हैं यह तो अध्यात्मिक लोग हैं हिंदुस्तान का आदमी ये समझता है, कि ध्यान तो हम जानते ही हैं, ध्यान तो हम जानते ही हैं, अध्यान तो हम जानते ही हैं, अध्यान तो हमें क्या सिखाएंगे, ये नया क्या सिखाएंगे, ये हमें नया क्या सिखाएंगे, हमने रामचरित मानस पढ़ रखा है, हमने ग है एक जो जूटि धारणा हमारे भीतर धार्मिक और अध्यासमिक और अध्यात्मिन कोने की पैदा हो गई है जब कि हम वास्तों में हैं नहीं we are Seudo-Religious नकली धार्मिक जूटि धार्मिक हैं ठोठि धार्मिक हैं बाहर का आदमी हमारी बात को गंभीरता से सुनने और समझने की चेस्टा करता है वो वेग्यानिक चित्त काई लगती है वो संदेह से शुरू करता है और जब संदेह से शुरू करता है समझने की चेस्टा करता है तो यहां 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 मैं रुकूंगा कहीं कहीं गलती लगती आपको कि इससे पहले भी हमारे हिंदुस्तान में जो ग्यान बाटने वाले लोग थे चाहे वो स्वामी जी हो या अलग-अलग नाम से अगर लोगों के पास गए हो उन्होंने कहीं ऐसी गलती कर दी है ताकि लोगों को जो हिंदुस्तान की संस्कृति का कलर था भगवा कहीं उससे अभी दूर जाते रहे किसी की गलती की वजा से आपका पहला प्रस्ण अभी उत्तरित नहीं हुआ फिर भी आपने दूसरा प्रस्ण बहुत महत्रपुन पूछा है इसलिए मैं दूसरे प्रस्ण को पहले लेता हूँ इस समद्ध में मैं इतना कहना चाहूँगा कि भारत बर्ष में धर्म का संदेश देने वाले लोग जो पीड़े बस्तरों में गेरुआ बस्तरों में जगा जगा पर साधू संत महत्मा बनकर खड़े हुए उनके साथ सबसे बड़ा दुरभाग यह हुआ कि उन्होंने धर्म को सब्दों तक सीमित कर दिया उन्होंने गीता को कंठस्त कर लिया और आत्मा और परमात्मा का उपदिश देने लगी उन्होंने राम जरत मानस को कंठस्त कर लिया और राम की कथा कहने लगी और उनको इ राम की कथा कहने से और कंठस्त भगवत गीता को उगल देने से कोई व्यक्ति धार्मिक नहीं होता धर्म तो जब तक जीवन को रूपांदरित न कर दे जब तक जीवन में परम शांति और परम आनंद का अवतरन न हो जाए जब तक जिन्दगी में 24 घंटे आनंद की तरंग न फैज जाए तब तक व्यक्ति धार्मिक हो गया या धर्म के अनभों से गुजर गया ऐसा माना ही नहीं जा सकता क्योंकि परमात्मा कोई दाढ़ी मुश वाला व्यक्ति नहीं है साथ वे आसमान पर बेठा हुआ जो आपके गड़ गड़ाने से आरती उतारने से या कथा कहने से खुस हो जाएगा और कहेगा जो चाहो वो बरदान मांग लो इस भारत बरस के अध्यात्म के बेग्यानिकों ने जो सबसे बड़ा सत्य उत्गाटित किया वह यह है कि परमात्मा कोई व्यक्ति वाची अस्ति तो नहीं है वह परम शांदी और परम आनंद के रूप में ही मनुस के जीवन में प्रकट होता है यहाँ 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 में रुकोगा बात चालू रहेगी लेकिन वक्त हुआ है छोटे से ब्रेक का दर्शक्ति तरो घणी बदी वातों करिया छे परन्तू समय थावशे कि मिरामबा दर्शक्ति तरो विरामबात फरिये कौर स्वागे अच्छा अपनू कारेकरम आती थीमा स्वाजी ब्रेक से पहले आपने बताया की सिर्फ भगवान की बाते करने से गीता की बाते करने से रामायन की बाते करने से इससे कभी उधार नहीं होता या तो वो धर्म नहीं है धर्म तो वो है जो जीवन में 2400 घंटा आनंद मिलता रहे बात यहां यह आपको पूछनी है कि साइन्स डिवाइन एक अलग कॉंबिनेशन आपने दिया है आपने एक अपना खुद का विचार क्योंकि बरसों से यह लड़ाई चलती आती है धर्म और विज्यान के बीच में इन दोनों को जोडने का आपने काम किया है क्या है अपकी मॉमेंट साइन्स डिवान मॉमेंट जो आप बता रहे हो बेजिक शॉट में बताईए कि क्या है वो मॉमेंट साइड डिवाइन मॉवमेंट के बारे में बताऊं इसके पहले आपकी प्रश्न का उत्तर दे दूँ कि धर्म और अध्यात में बिरोध की बात बिलकुल गलत है यह नासमझ लोगों की बात है मैं विज्ञान और धर्म की बात कर रहा हूँ I am not talking about धर्म और अध्यात में विज्ञान और धर्म दोनों कभी भी एक दूसरे को सपोर्ट नहीं किया है मैं उसी बात पर आ रहा था धर्म और विज्ञान के संबन्द में जब हम बात करते हैं तो धर्म और विज्ञान कभी एक दूसरे के बिरोधी रहे नहीं लेकिन धर्म की गलत और धरना के करण धर्म की गलत समझ के करण दढन धर्म को विज्ञान के विरोधी क्योंकि पहले धर्म की बात इन रसवा और ład को इसके पहले कि लोग धर्म को बं-च और समाझ matar के दार्म दहर्म के जो कहा जीवरहिं आज उसको यह जयिए मन कंद से रहे मन लेना और भ्स्वास कर लेना यह धर्म का प्रण है जबकि विज्ञान का आधार है संदे, जब तक हम संदे से नहीं शुरू करेंगे, तब तक हम सठ्ध परonal निस्करश पर नहीं पहुंचेंगे मेरा मानना है कि जो धारमिक्ता सिर्फ मान लेने के आधार पर शुरू होती है वह नकली होती है वह धर्म का सिर्फ पाखंड होता है असली नहीं होती है सच्ची धार इसलिए पृथभी प्रसच्ची धार मिकता का अभाव है क्योंकि भगवान है यह आपने मान लिया अभी हमने दस लोगों से पूछा उनसे पूछा कि क्या भगवान है उन्होंने कहा हाँ है हमने पूछा आत्मा है उन्होंने कहा हाँ गुर्देव आत्मा है सबने कहा हाँ गुर्देव आत्मा है परमात्मा है आप बताएं उन्होंने कहा होगा ज़रूर चुंकि मेरे पिताजी कहते हैं मेरे गुरू लोग कहते हैं सारे साधु महात्मा कहते हैं गीता में लिखा है सिर्फ चीजें लिखी हैं इसलिए हमने मान लिया है इसलिए हम भगवान को मान लेते हैं इस तरह का मान लेना अध्ध कचरा मान लेना है उपर से स्रद्धा भीतर से संद्धी भीतर संद्धी बाहर संद्धा तो ये इसलिए धर्म का पाखंड फैला हुआ है धार्मित नहीं है धर्म को भी विज्ञानिक होना पड़ेगा धर्म साइट इवाइन का पहला चरण है कि संदेह से शुरू करो मानने से नहीं जानने से धर्मित्धा का उत्रण जीवन में हो सकता है बेसिक बेसिक स्वामी जी मैं बताओ कि नॉर्मली धर्म के जब भी बात आती है एक एज के बाद लोग सोचते है कि अभी ये वक्त है अभी यहां से मुझे अभी धर्मिक जैसे कि हम बताते हैं वान प्रस्थासरम तो एक सिस्टम बनाए हुई है कि आपने जिस तरह से अल कि हमारी जो सिस्टम बनी हुई थी बर्सों से वान प्रस्थासरम इस एज में लोगों को मंदीरों में जाना चीए कहीं पूरा मन उनका भक्ती में लगाना चीए एज डिफाइन जो की गई है जो आश्रम बनाए गए थे हमारे अपको लगता है कि उसी वजा से क्योंकि स्पिरिच्व नॉलेज भी उनको लेना चीए डूफिल दर्ट यह गलत धारना है और मेरी समझ से इसके बारे में परियाप्त जानकारी लोगों को नहीं है जब यह व्रण बेवस्ता बनाई गई थी उसका विज्ञान इस सत्य पराधारित था कि उस सुरू के 25 सालों में ब ग्रिहस्थ जीवन को जीने की शक्ति और फिर अंदिम जरण में सन्यास की शक्ति इन 25 सालों में ही पैदा कर दी जाती तो 25 सालों में जो काम कर दिया जाता था वह काम आज पूरी जिंदगी में नहीं हो पा रहा है तो अगर जो बड़ बेवस्ता आज से हजार हजार साल पहले पैदा की गई थी आज उसको मान कर हम चलेंगे तो देश का तो सत्यानास होगा ही हमारा भी सत्यानास हो जाएगा आज तो आदमी हमने सो साल की बेवस्ता बनाई थी आज तो पचीज साल होते होते आदमी के चेहरे पर बढ़ापे की लगेरे आने लगती हैं मेरे कहरे का विप्राइए है कि धर्म कोई ऐसी चीज नहीं है जो अंदिम चरण में एक आएक आजाएगी आप सत्तर साल की जिंदगी जैसी जीएंगे उसको छोड़कर 71 साल में आप धार्मिक नहीं हो सकते हैं जो 70 साल जो जीवन जीएंगे वही जीवन आपका आगे 25 सालों में विश्तरित होगा अगर आप 100 साल जीते हैं तो नया जीवन एक एक नहीं मिल सकता है इसलिए